लोकसभा चुनाव 2024 के लिए पहले चरण की वोटिंग कल यानी 19 अप्रैल को होनी है। इस फेज में यूपी की आठ लोकसभा सीटों पर वोट डाले जाएँगे। इसमें पश्चिमी Uttar Pradesh की सहारनपुर, बिजनौर, कैराना, मुजफ्फरनगर, नगीना, मुरादाबाद, रामपुर और पीलीभीत सीट शामिल है। बता दें कि पहले चरण के चुनाव के लिए 80 उम्मीदवार मैदान में हैं। इसमें तिहत्तर पुरुष और सात महिलाएँ हैं। इन सीटों पर एनडीए, इंडिया गठबंधन और बहुजन समाज पार्टी के बीच मुकाबला है। इनके अलावा इन सीटों पर कई निर्दलीय उम्मीदवार भी मैदान में हैं। चुनावी नतीजे चार जून को आएँगे। सहारनपुर लोकसभा सीट एनडीए गठबंधन की तरफ से बीजेपी ने राघव लखनपाल शर्मा को मैदान में उतारा, जबकि इंडिया गठबंधन की तरफ से कांग्रेस के इमरान मसूद को उम्मीदवार बनाया गया। बसपा ने माजिद अली को मैदान में उतारा है। सहारनपुर सीट पर 10 उम्मीदवार मैदान में हैं। कैराना लोकसभा सीट पर 14 उम्मीदवार ताल ठोक रहे हैं। बीजेपी ने प्रदीप कुमार चौधरी, समाजवादी पार्टी ने इकरा हसन और बीएसपी ने त्रिपाल राणा को उम्मीदवार बनाया है। वहीं मुजफ्फरनगर लोकसभा सीट में 11 उम्मीदवार मैदान में है। एनडीए की तरफ से बीजेपी ने संजीव बलियान, सपा ने हरेंद्र मलिक और बीएसपी ने दारा सिंह प्रजापति को उम्मीदवार बनाया है। देखिए, इसी तरीके से उम्मीदवार तो हम सब जानते हैं कि कहां से कौन ऐसे उम्मीदवार है, लेकिन ये जो पहला चरण है और इसमें सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है राजपूत समाज की और उनकी नाराजगी को लेकर के। बीजेपी ने 80 का लक्ष्य रखा है और ये जो 80 का लक्ष्य है ये बीजेपी के लिए साख बन चुका है। अगर एक भी कहीं पर डगमगाते हैं तो कहीं ना कहीं उनके जो 400 आंकड़ा, जो आंकड़ा उन्होंने तय किया है उसमें डिस्टरबेंस आ जाएगा। इस समाज के नाराजगी और जो ऐसी सीटें हैं जहां पे बसपा ने ऐसे कैंडिडेट उतारे हैं, कितनी मुश्किलें आ सकती हैं किस पार्टी के लिए?
पश्चिम Uttar Pradesh में कल आठ सीटों पर चुनाव होना है और सच बात तो है कि इन आठ सीटों पे जो चुनाव हो रहा है
जी,
उनमें जो राजनीति है वो चरम पर है। और उसका एक कारण ये भी है जो भी आपने बताया
हम्म,
कि राजपूत समाज की नाराजगी।
बिल्कुल।
सच बात तो ये है कि मुजफ्फरनगर जो एक ऐसी सीट है जहां पर बिल्कुल भी जाट और ये सब नहीं माने रखते हैं, लेकिन सच बात तो ये है कि वहाँ पर भी राजपूत फैक्टर्स लग रहा, बल्कि दो प्रमुख चेहरे संगीत सोम और संजीव बालियान के बीच में ही टकराव चल रहा है।
हम्म, हम्म, बिल्कुल।
और राजपूत वहाँ पर बहुत तेजी के साथ नाराज है, लगातार गोष्ठियाँ कर रहा है।
बिल्कुल।
राजपूत समाज का मानना ये है कि साहब हमारी जो हैसियत है, हमारा जो महत्व है, बीजेपी लगातार कम कर रही है।
उन्होंने ये भी उसका उदाहरण दिया। उन्होंने कहा कि जो हमारे टिकट हैं वो काट करके जाट और गुर्जर को दिए जा रहे हैं, हमारी अनदेखी की जा रही है, दी जा रही।
हम्म। उनको ज्यादा तवज्जो दी जा रही है।
और उसका उन्होंने उदाहरण दिया कि गाजियाबाद में बीके सिंह हमारे जो है प्रतिनिधि के रूप में थे, दो बार सांसद बने, लेकिन आपने उनका टिकट काट करके अतुल गर्ग को दे दिया।
हम्म। हाँ।
तो अगर ऐसे ही रहा तो उनका कहना है, उनके एक नेता है पूरन सिंह, उनका कहना है कि अगर ऐसे ही रहा तो आने वाले समय में फिर तो एक भी सीट हमारी नहीं रह जाएगी, धीरे धीरे सब कट जाएंगे।
बिल्कुल।
दूसरा, वहां पर एक संगोष्ठी भी हुई, सब कुछ हुआ और एक तरीके से राजपूतों को मनाने का प्रयास भी हो रहा है। तो वहाँ बीजेपी के एक नेता जब पहुंचे तो उन्होंने कहा कि ठीक है, हो सकता है भाई कुछ कमी अमी रह गई होगी, लेकिन इस कमी को हम पूरब में जो है ठीक कर देंगे, माने वहाँ ठाकुरों को इतने वोट के लिए टिकट दे देंगे ताकि उनका वोट उनको सब मिल जाए और उनका प्रतिनिधित्व हो जाए।
हम्म। टिकट वितरण।
तो उन्होंने ये आश्वासन भी दिया। लेकिन जो वहाँ की लगातार चर्चाएं हैं, जो बात है, उनको देखते हुए ये सीधे सीधे कहा जा रहा है कि वहाँ पर स्थितियाँ ठीक नहीं है।
बिल्कुल।
इसी तरीके से अगर आप थोड़ा थोड़ा हर सीट का आकलन करें तो हर सीट में कहीं ना कहीं विवाद चल रहा है।
बरकरार है। हाँ।
अब आप देखिए सहारनपुर में, सहारनपुर में देखिए तो इमरान मसूद बहुत तेज़ी के साथ बढ़ रहा है।
हम्म।
अब वो कितना वोट ले जाएंगे ये देखने की बात है, लेकिन कांग्रेस को इस सीट से उम्मीद भी है।
हम्म।
हालांकि दो बार अभी हार चुके हैं, लेकिन इसके पहले कांग्रेस में ही थे, तो एक तो उनको ये हो गया। दूसरा अगर आप यो देखिए तो दूसरी सीटें हैं, नगीना, वहाँ पर चंद्रशेखर पूरी तरीके से लगे हुए हैं और उनके लिए प्रतिष्ठा कि हमको वहाँ से सीट मिली जाए।
हम्म। बिल्कुल।
इसी तरह मुरादाबाद, मुरादाबाद से टिकट कट गया है, सांसद एस टी एस का और रुचिवीरा को दे दिया गया।
जी।
अब वहाँ पर भी बाकायदे बड़ी नाराजगी है। तो अब जो ऐसा दिखता था ना कि एक तरफा सब कुछ हो रहा है, नहीं दिखा।
हाँ, वैसा नहीं है। बिल्कुल। तो राजनीति में, Uttar Pradesh की राजनीति में जातियों का कितना बोलबाला है, ये अब धीरे-धीरे एक पिक्चर कहीं ना कहीं साफ हो रही है कि अगर आप एक को साधने की कोशिश करेंगे तो जरूरी है कि दूसरा भी नाराज हो। जहां बीजेपी ने यह सोचा था कि वो चौधरी चरण सिंह को इतना बड़ा सम्मान देने के बाद सब कुछ मैनेज कर लेंगे, लेकिन यहां पे स्थितियां थोड़ी बीजेपी के लिए जरूर डिस्टर्ब होने वाली है। लेकिन बीजेपी अभी भी इस बात पे बरकरार है कि पहला चरण उसके लिए बहुत फायदेमंद साबित होगा।